गाइस अगर आप WhatsApp chat को PDF में कन्वर्ट करना चाहते हो तो आप बिल्कुल सही video देख रहे हो। तो स्वागत है आप लोगों को फिर से मेरे चैनल में। दोस्तों, इस video में मैं आप लोगों को एक एक स्टेप दिखाने वाला हूँ कि आपका जो WhatsApp chat है दोस्तों, वो PDF में कैसे कन्वर्ट करें। जी हाँ दोस्तों, PDF में कन्वर्ट करने के बाद आप चाहो उसका प्रिंट आउट निकालो या किसी और के काम में इस्तेमाल करो, ये आपके मर्जी से, आपका जरूरत के हिसाब से आप कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, चलिए मेरे मोबाइल के स्क्रीन में लेके जाके आपको दिखाते हैं कि ये WhatsApp chat को दोस्तों PDF में कैसे कन्वर्ट करना है।
तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो किसी भी चार्ट को आप PDF में कन्वर्ट कर सकते हो आपका WhatsApp chat को export करके। तो इसके लिए आपको सबसे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, यहाँ पे video के नीचे जो लाइक का ऑप्शन है, प्लीज़ video को लाइक कर देना। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया यहाँ पे क्लिक करके सब्सक्राइब करने के साथ साथ नीचे यहाँ पे नाइस वीडियो या video कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। और जो यहाँ पे thanks दिख रहे हो, thanks पे क्लिक करके सुपर thanks bye करके दोस्तों चैनल को सपोर्ट कर देना। तो चलिए video को शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले व्हाट्सएप ओपन कर लेने के बाद मान लो आपका किसी का पार्टिकुलर चार्ट, आप किसी के साथ चार्ट कर रहे हो और वो चार्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वो आपको आप कन्वर्ट करके export करके PDF में कन्वर्ट करना है। फिर यहाँ पे मान लो मुझे एग्जांपल दिखा रहा हूँ आपको, ये चार्ट को मैं PDF में कन्वर्ट करूँगा और ये export करूँगा। इसके लिए दोस्तों ये ओपन कर लेने के बाद ऊपर जो तीन डॉट आपको ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे क्लिक कर लीजिए। फिर यहाँ पे दोस्तों नीचे आपको मोर पे क्लिक करिए। फिर यहाँ पे एक्सपोर्ट चार्ट का ऑप्शन दिख रही हो, यहाँ पे एक्सपोर्ट चार्ट का ऑप्शन आ गया। फिर दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, including media will increase the size of the chart export. इसका मतलब यह है विदाउट media, इंक्लूड media दो ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। ये अगर विदाउट media रखोगे तो सिर्फ जितना चार्ट हुआ है, दोनों के बीच जितना कन्वर्सेशन हुआ है वही आएगा PDF फाइल में export करते वक्त। अगर इंक्लूड media पे रखोगे तो जो जो फोटो या वीडियोस वगैरह अगर उस तरफ से भी आया, आपकी तरफ से भी गया, वो सब कुछ दोस्तों उस फाइल में आ जाएगा। तो मैं इंक्लूड media रख के दोस्तों export कर दूंगा। तो यहाँ पे देख सकते हो आप अभी क्या करोगे, आपका जीमेल का ऑप्शन सिलेक्ट कर लीजिए। जीमेल पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका जो पर्सनल जीमेल आईडी है ये आपको यहाँ पे सेंड कर देना है। मेरा ये वाला ही जो जीमेल आईडी है दोस्तों सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद में आपको कर देना है सेंड। फिर दोस्तों कैसे क्या करना है मैं आपको दिखाता हूँ अभी। <clears throat> तो ये सेंड कर देने के बाद दोस्तों आपको वापस जाना है जीमेल अकाउंट पे। यहाँ पे देख सकते हो जीमेल, और यहाँ पे चार्ट जो है दोस्तों मेरे पास आ गया। ओपन कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख रहे हो जितना भी media था, मतलब उस तरफ से भी आया, मेरे तरफ से भी गया, वो सब कुछ media तो यहाँ पे शो करेगा ही, लेकिन नीचे जो यहाँ पे देख रहे हो व्हाट्सएप टेक्स्ट, मतलब इसमें जितना भी कन्वर्सेशन हुआ है सब कुछ यहाँ पे है। तो इसको क्लिक करके आपको ओपन कर लेना है और यहाँ पे क्रोम या HTML viewer जो चाहो आप ओपन कर सकते हो। मैं ये HTML viewer से ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो कितना चार्ट यहाँ पे हुआ है और कितना डिलीट हो गया है, कब क्या बात हुआ है, सब कुछ दोस्तों यहाँ पे आ गया। कितने तारीख को दोस्तों कितना चार्ट हुआ है, कितने तारीख को दोस्तों आ, कितने बजे क्या मैसेज गया था, सब कुछ यहाँ पे आ गया।
तो गाइस इस तरीके को फॉलो करके आप किसी का भी WhatsApp chat को export कर सकते हो।
तो गाइस उम्मीद है आप लोगों को ये video जो है पसंद आया होगा। और अगर आपके मन में कुछ भी सवाल या डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछिए, मैं उसका आंसर जरूर करूंगा। तो मिलते हैं आप लोगों के साथ ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव video में, तब तक के लिए बाय।